Good morning to all my dear students. सबसे पहले आपका आपकी नई कक्षा में स्वागत है, क्योंकि अब आप यूकेजी से क्लास वन में आए हैं तो यह कक्षा आपके लिए नई है। मैं वंदना शर्मा आपको हिंदी पढ़ाऊँगी। क्लास वन में आप हिंदी में बहुत कुछ नया सीखेंगे। आपको सब कुछ ध्यान से सुनना है, सीखना है, पढ़ना है और समझना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी टेक्स्ट बुक किस तरह की होगी। ये आपकी हिंदी की टेक्स्ट बुक है। देखिए, हिंदी प्रवेशिका दूसरा सोपान, यहाँ पर बी लिखा हुआ होगा। और आपकी पुस्तक बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए अंदर देखते हैं आपकी पुस्तक में क्या-क्या है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे आपकी पाठ्य पुस्तक से वर्ण पहचानो। तो चलिए इस एक्टिविटी से मैं ये जानूंगी कि आप लोगों ने पिछली कक्षा में क्या-क्या सीखा। तो देखिए हम किस तरह से वर्णों को पहचानेंगे और किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर कुछ डॉट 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 करके देखिए लाइनें दी गई हैं, तो इनको हमें जोड़ना है और फिर जानना है कि कौन सा वर्ण बनता है। तो चलिए जोड़ना शुरू करते हैं। देखिए इस तरह से जोड़ा। ओ अरे वाह, ये तो छोटा ऊ बन गया है ना। अब हम दूसरा जोड़ेंगे तो ये कौन सा शब्द बन गया? र। मछली के अंदर कौन सा शब्द हो सकता है? यस, ख। चलिए अब हम तितली में ढूंढेंगे कौन सा वर्ण बनता है। तो चलिए मिलाना शुरू करते हैं। देखिए हमने इस तरह से मिलाया। हम्म, तो अब ये एक फेस है, इसके अंदर हम मिलाकर देखेंगे इस तरह से। ये बन गया व। घर के अंदर कौन सा वर्ण बनेगा? चलिए ढूंढते हैं। हम्म, ग। इसी तरह से हम आगे भी सबको मिलाकर नए नए वर्णों को ढूंढेंगे। ण, ण।
यहाँ से तो आपको पता चल जाएगा कौन सा वर्ण बनेगा। नल। नल के अंदर न। हम्म। क। ये चित्र जो है ये एप्पल का है, पर इसके अंदर हमें कौन सा वर्ण मिल सकता है? ट। हम्म ये तो सन की पिक्चर है। सन मतलब सूरज। इसमें हमें कौन सा वर्ण मिलेगा? चलिए हम ड्रॉ करके देखेंगे। इसमें हमें मिला ठ। तो देखिए, इन अलग-अलग बिंदुओं को जोड़कर हमें कितने सारे नए वर्ण मिल गए। तो इसी तरह से आपको भी आपकी टेक्स्ट बुक में इनको जोड़कर वर्णों को ढूंढकर लिखना है। तो अभी तो हमने खेल खेल में कुछ वर्णों को पहचानना सीखा। अब हम पढ़ेंगे स्वर, जो कि आपकी ही टेक्स्ट बुक में पेज नंबर दस पर दिए गए हैं, पेज नंबर टेन। पिछली कक्षा में भी आप लोगों ने इन्हें पढ़ा होगा। एक बार हम फिर इनका रिवीजन करेंगे स्वर और व्यंजन का। तो आज तो हम सिर्फ स्वर के बारे में ही जानेंगे। तो चलिए पहले हम इनको पढ़ेंगे। पढ़ते समय आप लोग ध्यान से सुनिएगा कि स्वरों का उच्चारण किस तरह से किया जाता है। पहला है अ। देखिए, अ का उच्चारण करते समय हमने बहुत छोटा साउंड निकाला, यानी बहुत छोटी आवाज़ निकाली। अ, अ से अनार। दूसरा आ। अब देखिए इसके उच्चारण में हमने थोड़ा सा मुंह खोला, यानी बड़ा आ। आ से आम। ई, ई बोलते समय भी हमने बहुत छोटा स्वर लिया क्योंकि छोटी ई है। ई, ई से इमली। ई, अब इसमें देखिए हमने ध्वनि को थोड़ा लंबा खींचा। ई, ई से ईख। उ, उ से उल्लू। ऊ, ऊ से ऊन। इन स्वरों को मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि जब आप आगे मात्राएं सीखेंगे तब आपको मात्राओं को लगाने में असुविधा नहीं होगी। इसीलिए इनका उच्चारण ठीक से करिएगा। जैसे उ, उ का स्वर छोटा होता है, ऊ, ऊ का स्वर बड़ा होता है।
री से ऋषि, ए ए से एड़ी, ऐ ऐ से ऐनक। दोनों के उच्चारण में देखिए फ़र्क है। ये इसे हम ए पढ़ते हैं और इसे आई पढ़ते हैं। इसी तरह आगे जब हम इनकी मात्राएं लगाएंगे तो मात्राओं में भी फ़र्क होगा। ओ, औ। ओ में देखिए ओ जब हम बोलते हैं तो ओ जैसा, ओवल जैसा हमारा मुंह हो जाता है। ओ से ओखली, औ से औरत, अंग, अंग से अंगूर, आहा खाली, क्योंकि आहा से कोई वर्ण नहीं होता है, इसीलिए आहा से कुछ भी नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये थे आपके स्वर जिनको हमने आज सही तरह से उच्चारण करके पढ़ना सीखा। अब इन्हीं स्वरों को हम लिखना सीखेंगे।